आज की वीडियो में रिव्यू करने वाला हूँ deriva ms gel का। तो हो सकता है ये जेल आपको डॉक्टर ने दिया हो, आपके acne, blackheads, whiteheads वगैरह हो रहे हो, आपकी स्किन की कोई प्रॉब्लम्स के लिए दिया होगा। तो आज की वीडियो में कंप्लीटली मैं आपको बताऊंगा कि ये जेल कैसे वर्क करता है, आपको कैसे यूज़ करना चाहिए, कब आपको रिकमेंड किया जाता है, तो कंप्लीट बताऊंगा। बट उससे पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, तो इसमें से आया था deriva ms gel. तो आप देख सकते हो इसमें adapalene gel आपको 0.1% में देखने को मिल जाता है। ग्लैनमार्क कंपनी इसको बनाती है। 10 ग्राम की इसकी क्वांटिटी आपको देखने को मिल जाती है, जिसका प्राइस रहता है 313 या 315 के आसपास रहता है, ठीक है। 300 के ऊपर ऊपर का ये आपको जेल मिलेगा, ठीक है। काफ़ी कॉस्टली रहता है ये जेल, बट इसके वर्क काफ़ी अच्छे रहते हैं। जैसे कि आपके acne, blackheads, whiteheads वगैरह हो रहे हैं, एजिंग हो रही है, फोटो डैमेज स्किन हो गई है, तो उसमें ये काफ़ी अच्छे से वर्क कर देता है। पिगमेंटेशन वगैरह हो रही है, ठीक है, उसमें ये जेल काफ़ी अच्छे से वर्क कर देता है, तब आपको ये रिकमेंड किया जाता है। इसमें आपको adapalene देखने को मिल जाता है 0.1% में, आप देख सकते हो यहाँ पर। तो ये क्या काम करता है, ये एक रेटिनोइड है, ठीक है, टॉपिकल रेटिनोइड है, विटामिन ए का डेरिवेटिव है। अगर आप इसको यूज करते हो, डेड स्किन को ये धीरे धीरे शेड करता है, ठीक है, रिमूव करता है वहां से आपकी डेड स्किन को। जैसे पिगमेंटेशन वगैरह आ रही है या टैन वगैरह के कारण आपके डेड सेल्स इकट्ठे हो जाते हैं, उसके कारण क्या वहाँ पे आपके acne वगैरह, pimples वगैरह होने लग जाते हैं। और आपके जैसे कि blackheads हो रहे हैं, whiteheads वगैरह हो रहे हैं, आपके ऑयल को भी कंट्रोल करने का काम करता है ये, ठीक है। आपकी फोटो डैमेज स्किन हो गया, मतलब आपकी स्किन बिल्कुल डल हो गई है, एजिंग वगैरह आने लग गई आपकी स्किन पे, तो वहाँ भी ये अच्छे से वर्क कर जाता है, ठीक है। ये कॉम्बिनेशन में जैसे आपने blackheads के लिए यूज़ किया, acne के लिए यूज़ किया, तो ये इन सब में वर्क कर जाएगा। अगर आपके डार्क स्पॉट्स हो रहे हैं, ठीक है, वहाँ भी अच्छे से वर्क कर जाता है। बट काफ़ी लोग सोचेंगे हम पर्टिकुलर अगर हमारे डार्क स्पॉट्स हो रहे हैं तो हम इस जेल को यूज़ कर लेंगे, तो उसमें आप अदर जेल भी यूज़ कर सकते हो। ये तो जैसे कि मान लो आपके pimples हो रहे थे, ठीक है, pimples के लिए आपको रिकमेंड किया गया, तब आपके pimples भी जा रहे हैं, उसके थोड़े बहुत अगर आपके डार्क स्पॉट्स भी रहे हैं तो वो भी इसको यूज़ करने से चले जाएंगे। तब आपको ऐसे ज़रूरी नहीं है कि इस जेल पर आना पड़ेगा, उसके लिए काफ़ी अदर रहते हैं, जैसे कि ग्लाइकोलिक एसिड हो गया, एजिडम वगैरह हो गया, तो ये सब आप यूज़ कर सकते हो। तो जब भी आप इसको blackheads, whiteheads वगैरह पे अप्लाई करोगे तो क्या होगा, वो एक बार pimple में कन्वर्ट होंगे, जो भी उसके अंदर गंदगी है वो एक बार pimple में उभर कर बाहर आएगी, ठीक है। जैसे मान लो आपको यहाँ पे कंप्लीटली blackheads हो रहे हैं, तो अब blackheads बैठे हुए रहते हैं और ब्लैक कलर के वहाँ पे डॉट से आपको यहाँ पे देख सकते हो ऐसे देखने को मिलते हैं। अब इन पर आप ये अप्लाई करोगे तो क्या है, वो एक बार pimple में कन्वर्ट होंगे। अब उस pimple के अंदर वो सारी गंदगी आएगी जो भी उस blackheads की थी, ठीक है। तो then वो धीरे धीरे अपने आप वहाँ से ड्राई होगा, ड्राई आउट होकर वहाँ पे पपड़ी सी बन जाएगी और वहाँ से उतर जाएगा, ठीक है, शेड हो जाएगा। ऐसा नहीं कि उस टाइम पे आप उसको फोड़ रहे हो, हैंड लगा रहे हो, तो इससे ऐसी गलती मत करना। अगर वहाँ पे फोड़ दोगे तो उसके अंदर जो गंदगी रहेगी वो आसपास में फैल जाएगी, फिर यहाँ पे और ज़्यादा आपको blackheads acne देखने को मिल जाएंगे या वहाँ पे डार्क स्पॉट भी रह सकता है। तो ये गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करनी इस टाइम पे जब भी आप ये यूज़ कर रहे हो। सिंपल सी लैंग्वेज में बोलूँ तो हो सकता है आपको एक बार ज़्यादा pimples देखने को मिलेंगे अगर आप इसको यूज़ करते हो, अगर आपके blackheads, whiteheads वगैरह हैं। बट ऐसा नहीं कि ये चीज़ देख के आप इस जेल को यूज़ करना छोड़ दोगे या कोई भी adapalene gel यूज़ कर रहे हो तो उसको यूज़ करना छोड़ दोगे, ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करना। इसको कंटिन्यू आपको यूज़ करना है, ठीक है।
आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे। थ्री से फोर मंथ में आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल जाते हैं। विजिबल, अगर विजिबल रिजल्ट्स की बात करें तो वैसे ही आपको वन मंथ में ही पता लगने लग जाता है कि हाँ ये वर्क कर रहा है। अब वर्क का पता करना है तो जैसे कि मान लो सात से पंद्रह दिन के अंदर आपको वो blackheads बढ़ते हुए दिखेंगे, मतलब pimple में कन्वर्ट होते हुए दिखेंगे। ये इशारा समझ जाना कि आपकी स्किन पे ये जेल वर्क कर रहा है, तो आपको इसको कंटिन्यू यूज़ करना है, कंटिन्यू आपका ट्रीटमेंट लेना आपको डॉक्टर से। अगर आप ये जेल यूज़ करते हो तो आपकी स्किन को adapalene सेंसिटिव भी कर देता है, ठीक है। अगर आप सन वगैरह में जाओगे तो आपकी स्किन पे टैन आने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, आ ही जाएगा आपकी स्किन पे टैन, पिगमेंटेशन हो सकती है और सन के कारण थोड़ी बहुत रेडनेस भी आपको देखने को मिल सकती है। तो इसलिए आपको क्या करना चाहिए, हमेशा सन में जाने से पहले आपको सनस्क्रीन यूज़ करनी चाहिए, चाहे ये जेल यूज़ कर रहे हो या नहीं भी कर रहे तब भी आपको सनस्क्रीन यूज़ करनी चाहिए अगर आप चाहते हो कि आपकी स्किन पे टैन आए या पिगमेंटेशन मिलाजमा वगैरह ना हो। आप सनस्क्रीन यूज़ करो, ठीक है, हैट वगैरह यूज़ कर सकते हो और साथ में कवर करके जा सकते हो, जिसके कारण आपकी स्किन पे टैन नहीं आएगा, आपकी स्किन बिल्कुल क्लियर रहेगी, ठीक है। ये आपकी स्किन को बहुत अच्छे से क्लियर कर देता है, blackheads acne वगैरह सारे बहुत अच्छे से चले जाते हैं। और इसको यूज़ करोगे ऐसा नहीं कि एकदम से रिजल्ट्स मिल जाएंगे, जैसा मैंने आपको बताया कि आप इसको यूज़ करना स्टार्ट करोगे वन मंथ से लेकर थ्री से फोर मंथ लग जाते हैं आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने में। अब आपको मैं बता देता हूँ इस जेल को कब और कैसे यूज़ करते हैं। देखो जैसे तो फर्स्ट आपके डॉक्टर ने बताया वैसे ही आप यूज़ करोगे, बाकी कुछ लोग रहता है कि खुद से परचेज करते हैं या कुछ लोगों का रहता है कि मतलब नहीं पता रहता डॉक्टर ने कैसे बताया था या, या हमें कैसे यूज़ करना है, या डॉक्टर जैसे बताते हैं वैसे यूज़ तो करते हैं, कुछ दिक्कत भी देखने को मिल जाती है। तो इस जेल को अगर खुद से यूज़ करना स्टार्ट कर रहे हो तो आपको एक दिन के गैप में यूज़ करना स्टार्ट करना है। सात से पंद्रह दिन तक आपको ऐसे यूज़ करना है एक दिन के गैप में। क्या होता है कि आप इस जेल को यूज़ करते हो तो ये ड्राइनेस भी कर देता है, कुछ लोग ज़्यादा मात्रा में यूज़ कर लेते हैं उसके कारण उनको काफ़ी ज़्यादा रेडनेस, ड्राइनेस वगैरह पीलिंग देखने को मिल जाती है, इचिंग होने लग जाती है। तो आप इसको गैप में यूज़ करोगे, धीरे धीरे आपकी स्किन को हैबिट हो जाएगी, then आप इसको रेगुलर यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हो। कुछ लोगों को जैसे कि रेगुलर यूज़ करने से दिक्कत नहीं होती कि स्टार्टिंग में लगाना स्टार्ट कर देते हैं रेगुलर, बट बिल्कुल कम अमाउंट में आपको इसको यूज़ करना होता है, तब आपकी स्किन पे कोई दिक्कत नहीं देखने को मिलती। अब जैसे मान लो आप इसको यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पे मोस्टली लोगों को रेडनेस, इचिंग वगैरह देखने को मिल जाती है अगर यहाँ पे blackheads whiteheads के लिए यूज़ कर रहे हो तो नोज़ पे जो रहते हैं, तो इसलिए आप उसको गैप में, इसको गैप में यूज़ कर सकते हो उस टाइम पे। अब जिनको डॉक्टर ने रेगुलर यूज़ करने को बोला है वो रेगुलर यूज़ कर सकते हैं स्टार्टिंग से, ठीक है। अगर उनको दिक्कत देखने को मिले इचिंग वगैरह तो आप गैप कर सकते हो थोड़ा, then इसको कंटिन्यू कर सकते हो वैसे जैसे ही वो सही होती है, ठीक है। अब जैसे मैंने बताया इसको रेगुलर यूज़ करना भी कुछ लोग स्टार्ट कर सकते हैं, ओनली नाइट में आपको यूज़ करना है, ऐसा नहीं कि दिन में भी लगा रहे हो और नाइट में भी लगा रहे हो, ओनली नाइट में वन टाइम आपको यूज़ करना है। गैप में भी यूज़ कर सकते हो या रेगुलर भी यूज़ कर सकते हो। मैं यही बोलूँगा अगर स्टार्टिंग कर रहे हो अभी फर्स्ट टाइम कोई जेल क्रीम यूज़ कर रहे हो अपनी स्किन पे ये, तो आपको इसको गैप में यूज़ करना चाहिए। उसके बाद आप इसको रेगुलर यूज़ कर सकते हो, जैसे लगे कि हाँ अभी सही सूट करने लग गई है मेरी स्किन पे, then आप इसको रेगुलर कर सकते हो। अभी मैं आपको इसको लगाकर भी दिखाऊंगा। सबसे पहले अपन साइड इफेक्ट्स की बात कर लेते हैं। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो इस जेल के कारण जैसा कि मैंने आपको बताया ड्राइनेस, इचिंग वगैरह, रेडनेस वगैरह देखने को मिल सकती है। अगर आप इसको ज़्यादा अमाउंट में यूज़ करते हो या थोड़ा थोड़ा भी यूज़ करते हो तब भी देखने को मिल सकती है। लिप्स वगैरह क्रैक, ड्राई वगैरह हो सकते हैं, तो आपको एक लिप बाम यूज़ करते रहनी है। यहाँ पे वैसलीन वगैरह लगा सकते हो अगर आपको लग रहा है ड्राइनेस, इचिंग वगैरह हो रही है। तो अब मान लो जैसे कि इचिंग ड्राइनेस हो रही है तो आप इसको गैप दे सकते हो, एक दिन का, दो दिन का, या कुछ दिन के लिए भी बंद कर सकते हो। ऐसा नहीं कि ज़रूरी आपको लगाना ही है। आपको लग रहा है आपकी स्किन पे इचिंग स्टार्ट हो गई है, रेडनेस हो रही है, तो आप इसको गैप दो, ठीक है। वहाँ पे आपको क्या यूज़ करना है, या तो मॉइस्चराइज़र यूज़ कर लो जो आपकी स्किन के लिए सूटेबल है, नहीं तो सिंपल बताऊँ कोकोनट ऑयल लगा लेना बिल्कुल थोड़ा सा लेकर। यहाँ मतलब ड्राइनेस हो रही है तो यहाँ थोड़ा सा लगा लिया दोनों साइड, ठीक है। यहाँ हो रही है तो यहाँ लगा लिया, ठीक है। या लिप वगैरह ड्राई हो रहा है तो लिप बाम या वैसलीन यूज़ कर ली। यहाँ तो इतनी ज़्यादा ड्राइनेस नहीं देखने को मिलती और ये जल्दी से कवर भी हो जाती है, बट यहाँ पे जो रहती है बहुत ज़्यादा इचिंग और जलन करवा देती है। जब ऐसे जेल मैंने पर्सनली खुद ट्राई किए थे स्टार्टिंग में तो मुझे भी ये चीज़ देखने को मिली थी, तो इसलिए आपको गैप दे देना चाहिए। तो चलो अब मैं ये जेल आपको यूज़ करके दिखा देता हूँ किस वे से आया था। ये देख सकते हो इस वे से कैप लगी रहती है इस पर, तो इस वे से ये ट्यूब देखने को मिल जाती है। अब इस ट्यूब का एक तो रीज़न रहता है कि आप इसको डायरेक्टली इस वे से ही अप्लाई कर लो, जैसे कि ये ट्यूब है और यहाँ पे कुछ हो रहा है आपके, तो यहाँ से निकाली, लाइक ऐसे ही लगा दी, ठीक है। इस वजह से एक तो अप्लाई की जा सकती है, बट इसमें क्या कभी कभी ज़्यादा लग जाता है, ये चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे मेरे हल्का सा निशान है उस पर लगाया था मैंने इसको, बाकी मेरी स्किन क्लियर पड़ी है। तो आप देखो इस वजह से आपको यूज़ नहीं करना, मैंने यहाँ पे कंप्लीट मसल दिया, ऐसे यूज़ मत करना। अब सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। जैसे मान लो ये मेरे blackheads, whiteheads जो भी pimples वगैरह बना रहा हूँ, तो ये जैसे पास पास में है, देख सकते हो, ठीक है। इस वजह से दिख रहे होंगे आपको, नहीं तो यहाँ पे कुछ बना देते हैं। ओके, तो आपको अच्छे से दिख रहे हैं। तो अब क्या करना है आपको, इस जेल को ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा अमाउंट में यूज़ करना, बिल्कुल आपको कनक के आधे दाने जितना, उससे भी कम आपको लगाना है, पी साइज अमाउंट में लगाना है आपको इसको। जैसे कि ये देख सकते हो इतना मैंने लिया इसको फोकस, तो यहाँ से देखो कितना है, पता भी नहीं लग रहा, ठीक है। इसको क्या करना है आपको, हल्का हल्का यहाँ पे सभी पे लगाना है, इस पे थोड़ा लगाया, इस पे थोड़ा लगाया, इस पे थोड़ा लगाया, इस पे थोड़ा लगाया, इस पे लगाया, एक साइड ज़्यादा लग गया, यहाँ से उठाकर यहाँ देख सकते हो तीन चारों पे मैंने इसको अच्छे से पांचों पे अप्लाई कर दिया। इस वजह से आपको डॉट डॉट करके लगाना है, ठीक है, ज़्यादा नहीं तो हल्का सा मसल सकते हो। इसको छोड़ना है यहाँ पे इस वजह से, ठीक है। अब बहुत ज़्यादा अमाउंट में यूज़ मत करना, या ऐसे नहीं कि कंप्लीट फेस पे लगा रहे हो, ओनली आपके blackheads, whiteheads, pimples जहाँ पे हो रहे हैं उस पर आपको इसको यूज़ करना है, इस वजह से आपको यूज़ करना है, ठीक है। इस वजह से आप यूज़ कर लेना। जैसा कि मैंने आपको कंप्लीटली इसकी गाइडेंस दे दिया, रिव्यू दे दिया है, तो इसलिए लाइक कर देना वीडियो को, और सनस्क्रीन जरूर यूज़ करना अगर आप ये या कोई भी जेल यूज़ कर रहे हो, या इन फ्यूचर भी आपको सनस्क्रीन को यूज़ करते रहना है अपनी स्किन टाइप के हिसाब से, ऐसे नहीं कि कोई भी सनस्क्रीन उठा लोगे। तो बस आज के वीडियो में इतना ही था। तो I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल होगी। लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना ताकि ऐसी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। इंस्टा फॉलो कर लेना, कोई queries रहती तो आप मुझे यहाँ पे मैसेज करके पूछ सकते हो।